Hello everyone, welcome to the third part of high court. और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं INDEPENDENCE OF HIGH COURT के बारे में। अगर आपने सुप्रीम कोर्ट का वीडियो जो है देख रखा है, आपने सुप्रीम कोर्ट का टॉपिक जो है कवर अप कर रखा है एंड वहाँ पे आपने इंडिपेंडेंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो है वो कवर अप कर लिया है, तब आपके लिए ये वीडियो जो है काफ़ी आसान होने वाला है, because maximum जो चीज़ें हैं वो सेम है, थोड़ी बहुत यहाँ पे चेंजेस जो हैं वो आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video, independence of high court. So independence of high court मतलब जुडिशरी जो है, जुडिशियल सिस्टम जो है उसका इंडिपेंडेंट होना, इसका क्या मतलब होता है। तो जुडिशियल सिस्टम का इंडिपेंडेंट होना, इसका मतलब है कि हम जजेस को एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें जहां पे वो जजमेंट पास करते समय किसी भी प्रेशर में आके अपने जजमेंट को चेंज ना करें। यानी एक ऐसा एनवायरनमेंट हम प्रोवाइड करें जहां पे जजेस जो है बिना किसी भय के, बिना किसी पक्षपात के और बिना किसी प्रेशर में आए सही जजमेंट सुना पाएँ। इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि जुडिशियल सिस्टम को हम इंडिपेंडेंट रखें। ओके, साथ ही साथ हमें पता है कि जो गवर्नमेंट है उसके तीन हिस्से होते हैं। एक को हम एग्जीक्यूटिव कहते हैं, दूसरे को हम लेजिस्लेचर कहते हैं, तीसरे को हम जुडिशरी कहते हैं। तो जुडिशरी जो है उसके ऊपर प्रेशर ना बनाया जा सके, इसीलिए ज़रूरी हो जाता है कि जुडिशरी को हम एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर के इन्फ्लुएंस से बाहर रखें। इसीलिए हमारे संविधान में कुछ प्रोविजंस जो है वो प्रोवाइड किए गए हैं और ये कोशिश की गई है कि जो हमारा जुडिशियल सिस्टम है वो इंडिपेंडेंट रहे और इम्पार्शियल वे में अपना काम जो है करता रहे, ताकि हमारे देश के जो लोग हैं, यहाँ की जो जनता है, उनका विश्वास संविधान में बना रहे। उसके रिस्पेक्ट में पहला जो पॉइंट हम देखेंगे वो है मोड ऑफ अपॉइंटमेंट। तो जो HIGH COURT के जजेस होते हैं उनका अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाता है? तो उनका अपॉइंटमेंट जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है, इसका लिटरल मीनिंग आपको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं लेना है। इसका मतलब है कि जो रूलिंग गवर्नमेंट है सेंटर में वो अपॉइंट करती है जजेस को, बट जो रूलिंग गवर्नमेंट है वो अपनी मर्जी से इन चीज़ों को नहीं करती है। एक्चुअली होता क्या है कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो किसके नाम पे की जाती है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम से की जाती है, बट ये सारे जो प्रोसेस है वो रूलिंग गवर्नमेंट के तहत पूरे किए जाते हैं और रूलिंग गवर्नमेंट जो है वो अपनी मर्जी से किसी को भी उठा के HIGH COURT का जज जो है नहीं बना सकती है। उसके लिए उनको बाकायदा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ डिस्कशन करना होगा, कंसल्ट करना होगा एंड उस HIGH COURT के चीफ जस्टिस के साथ भी डिस्कस करना होगा जिस HIGH COURT में उस पर्टिकुलर जज को अपॉइंट किया जाने वाला है। ठीक है, and again here you have to remember one more point कि यहाँ पे हम consultation with chief justice of India की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का डिसीजन जो है वो नहीं रहेगा। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो अपने कोलेजियम के साथ भी डिस्कस करेंगे, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो चार सीनियर मोस्ट जज रहेंगे उनके साथ भी chief justice of India discussion करेंगे एंड इन सब चीज़ों के बाद फाइनली वो नाम जो है वो फॉरवर्ड किया जाता है एंड प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के तहत HIGH COURT के जज का अपॉइंटमेंट जो है वो किया जाता है। ठीक है, तो ये प्रोसीजर क्यों रखा गया है, ये मोड ऑफ अपॉइंटमेंट ऐसा क्यों है जहां पे chief justice of India and chief justice of that particular high court का रोल जो है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वो इसलिए रखा गया है ताकि हम इंटरफेरेंस जो है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव का उसको अवॉइड कर सके एंड जुडिशियल सिस्टम को हम इंडिपेंडेंट रख सके। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंस है मोड ऑफ अपॉइंटमेंट के रिस्पेक्ट में जो बातें हमारे भारतीय संविधान में कही गई है उसका। ठीक है, अब हम देखेंगे कि सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर जो है वो दिया गया है। तो कोई भी जो जज है वो प्रेसिडेंट के प्लेजर के हिसाब से काम नहीं करते, यानी ऐसा नहीं होगा कि प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया गया है तो प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से जब चाहे तब विदाउट गिविंग एनी रीजन जो जज है उनको उनके पोस्ट से हटा दे, ऐसा नहीं होगा। बाकायदा हमारे संविधान में कुछ प्रोसीजर्स जो हैं बताए गए हैं जिनको फॉलो करते हुए ही किसी जज को उनके ऑफिस से हटाया जा सकता है एंड उसके लिए बाकायदा रेजुलेशन जो है पार्लियामेंट में लाना पड़ता है एंड उस रेजुलेशन के ऊपर फिर डिस्कशन होती है, उसके ऊपर बाद में फिर क्या होता है कि एक कमेटी बनाई जाती है, कमेटी अपना रिपोर्ट जमा करती है और कमेटी ने अगर गिल्टी पाया है तो ही उस पर्टिकुलर जज के कंडक्ट को डिस्कस किया जाता है और only on the basis of proven misbehaviour और इनकैपेसिटी, ये दो ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे ही किसी पर्टिकुलर जज को रिमूव किया जा सकता है। और ये जो रेजोल्यूशन लाया जाता है ये फाइनली 2/3 मेजोरिटी से दोनों सदनों में, यानी लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में स्पेशल मेजोरिटी पा लेता है और पास हो जाता है तो ही किसी जज को उनके पोस्ट से हटाया जा सकता है। अभी तक इंडिया के इतिहास में ऐसा नहीं हुआ है कि किसी भी जज को रिमूव किया गया हो इस प्रोसेस के थ्रू। ठीक है, ऐसा नहीं है कि केसेस जो है वो नहीं पहुंचे, पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन नहीं लाया गया, रेजोल्यूशन लाया गया है, वहां पे भी चीज़ें जो है वो गलत रिफ्लेक्ट होके आई हैं, बट अभी तक इंडिया का ये इतिहास है कि किसी भी जज को रिमूव जो है इस तरीके से नहीं किया गया है। ठीक, then fixed service condition जो है वो प्रोवाइड किया जाता है ताकि जजेस जो हैं वो बिना किसी भय के और बिना किसी पक्षपात के डिसीजन जो है वो अपना ले पाए। उसके लिए क्या होता है कि उनकी जो सैलरी है, अलाउंसेस है, प्रिविलेजेस है, लीव है, पेंशन है, वो सारी जो चीज़ें है वो फिक्स कर दी जाती है। जब वो अपॉइंट किए जाते हैं उस समय टर्म्स एंड कंडीशन जो रहते हैं उसके अनुसार ही आगे का समय जो है, आगे का जो कार्यकाल है वो चलता रहता है। बट अगर देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू कर दी जाती है उस समय जो पर्टिकुलर जजेस होते हैं उनकी सैलरी को, उनके अलाउंसेस को रिड्यूस जो है, डिक्रीज जो है किया जा सकता है। अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन में उनको रिड्यूस नहीं किया जा सकता। मान लेते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ केस चल रहा है एंड जो जज है वो ये पा रहे हैं कि हाँ ये जो डिसीजन मैं देने वाला हूँ according to the procedure established by law, according to constitution of India, ये रूलिंग गवर्नमेंट के अगेंस्ट होने वाली है, तो उनके मन में कोई भी भय ना रहे कि अगर मैंने जजमेंट रूलिंग गवर्नमेंट के अगेंस्ट में दे दिया है तो कहीं मेरी सैलरी ना काट ली जाए, या फिर मेरे अलाउंसेस पे इसका इम्पैक्ट ना पड़े, या फिर मेरे प्रिविलेजेस पे इसका इम्पैक्ट ना पड़े, तो वैसा कोई भी कंडीशन ना हो, इसीलिए फिक्स सर्विस कंडीशन का टर्म जो है वो रखा जाता है। Okay, then expenses charged on the consolidated fund of state. जो सैलरी होती है, जो अलाउंसेस होते हैं HIGH COURT के जजेस का, वो कहाँ से पे किया जाता है? तो वो पे किया जाता है consolidated fund of that particular state. और यहाँ पे आपको याद रखना है कि जब कोई HIGH COURT का जज या चीफ जस्टिस रिटायर हो जाते हैं तो उनका पेंशन जो है वो पे किया जाता है from consolidated fund of India. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, then conduct of जजेस जो है उसको डिस्कस नहीं किया जा सकता है। ऐसे ही अगर किसी जज ने कोई जजमेंट पास किया है तो वो जो जजमेंट है उसको लेके पार्लियामेंट में या स्टेट लेजिस्लेचर में डिस्कशन जो है कोई भी एमपी या एमएलए नहीं कर सकता है। हाँ, अगर उन चीज़ों के ऊपर आपको डिस्कस करना है, आपको आपत्ति है, तो उस पर्टिकुलर जज को रिमूव करने के लिए पहले रेजुलेशन लाइए। रेजुलेशन लाने के बाद जो सभापति हैं उन्होंने अगर वो रेजुलेशन एक्सेप्ट कर लिया तो फिर एक कमेटी बनाई जाएगी जो इन्वेस्टिगेट करेगी कि सच में ये जो चार्जेस लगाए जा रही हैं सही है कि नहीं है, और उस कमेटी के रिपोर्ट के अनुसार अगर उनको गिल्टी पाया गया तो ही वो जो बात है वो आगे बढ़ेगी। और जो एमएलए हैं, एमपीज हैं, उनको ये हक हो जाता है, उनको ये पावर मिल जाता है कि वो उस पर्टिकुलर जज के कंडक्ट को डिस्कस कर सकें। ठीक है, बट अगर रेजुलेशन नहीं लाया गया है तब उससे पहले जजेस के कंडक्ट को डिस्कस नहीं किया जा सकता है लेजिस्लेचर के अंदर। Okay, then ban on practice after retirement. यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि जो जजेस होते हैं वो जब रिटायर हो जाते हैं तो उनके प्रैक्टिस पे कुछ लिमिटेशन है, कुछ रिस्ट्रिक्शन है। बट कहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है और कहाँ पे वो काम कर सकते हैं आफ्टर रिटायरमेंट, तो सुप्रीम कोर्ट में एंड अदर जो हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पे वो काम कर सकते हैं। मान लिया कि कोई जज जो है वो किसी पर्टिकुलर HIGH COURT ए से रिटायर हुए हैं, तो आफ्टर रिटायरमेंट वो जो है ए HIGH COURT में काम नहीं करेंगे, बट दूसरे जो हाई कोर्ट्स हैं वहां पे वो प्रैक्टिस कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में वो प्रैक्टिस कर सकते हैं एंड वो लोअर कोर्ट्स में भी प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं। इसलिए हमारे लिए ये पॉइंट जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है that a retired जज of high court cannot practice in lower courts and same high court from which he has retired. Okay, तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। Then power to punish for its contempt. हमने सुप्रीम कोर्ट के वीडियो में भी देखा है कि सुप्रीम कोर्ट के पास civil contempt and criminal contempt का पावर दिया गया है। उसी प्रकार से जो हाई कोर्ट्स होते हैं उनको भी सिविल एंड क्रिमिनल कंटेम्प्ट का पावर जो है दिया गया। तो ये कंटेम्प्ट का पावर क्यों दिया गया है? ये कंटेम्प्ट का पावर इसलिए दिया गया है ताकि कोर्ट की बातों का कोई उल्लंघन कर रहा है जानबूझ का, उसको पनिश कर सके कोर्ट, एंड साथ ही साथ कोर्ट की गरिमा को अगर ठेस पहुंचाया जा रहा है तो उसको लिमिट में रखा जा सके, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन जो है लाया जा सके। तो सिविल कंटेम्प्ट क्या होता है? तो जब भी कोर्ट के द्वारा कोई आदेश दिया गया और आप जानबूझ के उस आदेश का पालन नहीं कर रहे हैं, आप उस चीज़ को वायलेट कर रहे हैं, तब आपके ऊपर सिविल कंटेम्प्ट का केस जो है चलाया जाता है। क्रिमिनल कंटेम्प्ट का केस कब चलाया जाता है? तो जब आप कोई ऐसी चीज़ पब्लिश कर रहे हैं या कोई ऐसी चीज़ आप बोल रहे हैं जिससे समाज के अंदर, हमारे देश के अंदर, हमारे कोर्ट की, हमारे जुडिशियल सिस्टम की जो मर्यादा है वो ख़राब हो रही है, उनका रेपुटेशन जो है वो काफ़ी हद तक आप डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तब वैसे केस में क्रिमिनल कंटेम्प्ट का केस जो है वो चलाया जाता है। ठीक है, यानी अगर आप कोर्ट के गरिमा को ठेस पहुंचाएंगे तो क्रिमिनल कंटेम्प्ट का केस जो है वो चलाया जाएगा। Then जो हाई कोर्ट्स होते हैं उनका जो जुरिडिक्शन का पावर है उसे कर्टल नहीं किया जा सकता है। पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर जो है उनके जुरिडिक्शन पावर को रिड्यूस नहीं कर सकता है। हाँ, उनके पावर को वो इंक्रीज कर सकते हैं बट रिड्यूस करने का हक जो है नहीं दिया गया है। Then freedom to appoint its staff, जो HIGH COURT के चीफ जस्टिस होते हैं उनके पास ये पूरा अधिकार है कि वो अपने स्टाफ का अपॉइंटमेंट जो है करें एंड टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो खुद सेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ भी इसलिए रखी गई है ताकि एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर के इन्फ्लुएंस से बाहर रखा जा सके एंड जो जुडिशियल सिस्टम है उसको हम इंडिपेंडेंट रख सके, ताकि लोगों का विश्वास जो है हमारे भारतीय संविधान में वो बरकरार रहे, वो बना रहे। That's all in this video. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो नहीं पसंद आया होगा तो प्लीज़ डिसलाइक भी कर दीजिएगा। बट वहाँ पे एक रिक्वेस्ट मैं और करूँगा कि अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया हो तो प्लीज़ आप सजेशन दें मुझे कि क्या चेंजेस मुझे करने चाहिए, क्या मैं और करूँ, ताकि इन चीज़ों को मैं और अच्छे तरीके से आप तक पहुंचा पाऊँ। ठीक है, आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। तो मिलता हूं मैं अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you.